दोस्तों ये 10 ग्राम की पैकिंग है और ये 10 ग्राम का हमने आपके सामने वज़न किया है, आप देख पा रहे हैं। अब इसे हम पैक कर रहे हैं। मशीन हीट है, अलग हो गया रे, तो इस तरह से पैक हो रहा है। और ये 30 ग्राम की पैकिंग है, आप देख पा रहे हैं। लरी भी बनाकर हम बताएंगे, वीडियो में आप बने रहिए पूरी तरीके से। ये इस तरह से पैकिंग हो रही है, ठीक है। आप चाहें तो इसमें ब्रांड भी डाल सकते हैं। ठीक है भाई, हो हम एग्जाम्पल के तौर पे बता रहे हैं दोस्तों, ये ऐसा स्टिकर भी आप डाल के पैकिंग कर सकते हैं। इस तरह से ब्रांड भी बना सकते हैं अपना। दोस्तों सीलिंग मशीन आपने देखा ही है, ठीक है। ये कुछ 30 ग्राम का पाउच है, 30 से 32 ग्राम का पाउच है। और इस तरह की लरी कैसे बनती है, लरी भी हम आपको बताएंगे किस तरह से लरी बनाते हैं, जो कि हमने ऐसी ऐसी लरी बनाई है इसी मशीन की मदद से, ठीक है। दोस्तों ये मैक्रोनी आपको कैसे किलो पड़ता है मार्केट में? अगर आप बल्क में ख़रीदते हैं बोरी की बोरी 50 किलो की, तो आपको 40 रुपये किलो के लमसम में पड़ जाता है, 40 रुपये किलो के हिसाब से, 40 से 45 रुपये। तो इस तरह से लरी बनती है, आप देख पा रहे हैं।
तो इस तरह से आप लरी बना सकते हैं। इसी तरह से आप लरी बना सकते हैं, आप देख पा रहे हैं। और आप स्टिकर छपवा सकते हैं कुछ इस तरह का, ठीक है। तो दोस्तों ये 30 ग्राम की पैकेजिंग थी और ये 10 ग्राम की पैकेजिंग है। देखिए 10 ग्राम की पैकेजिंग है, ठीक है। तो दोस्तों आपको इसको कितने में सेल करना है हम आपको बताएंगे दोस्तों। दोस्तों आपको 40 से 45 रुपये किलो पड़ जाता है, यानी आपका ये पड़ गया कितने का दोस्तों, यानी 4 रुपये का 100 ग्राम पड़ गया, यानी 10 ग्राम दोस्तों आपका शायद 40 पैसे के लमसम में पड़ रहा है। अगर आप 30-30 ग्राम के जगह 50-50 ग्राम की पैकिंग करते हैं तो अच्छा रहेगा, क्योंकि मैक्रोनी है दोस्तों, मैक्रोनी को 50 ग्राम कम से कम पैकिंग करना चाहिए। 50 ग्राम की पैकिंग हिसाब लगा लीजिए, अगर 40 रुपये किलो पड़ रहा है तो आपका 100 ग्राम 4 रुपये, यानी 50 ग्राम की पैकेजिंग कॉस्ट आपको 2 रुपये आ रही है, पैकेजिंग कॉस्ट 2 रुपये। और 50-50 ग्राम से लेकर दोस्तों एक और सजेशन देना चाहूँगा, अगर आप चाहें तो एक एक पाव का भी पैकिंग कर सकते हैं, एक पाव आधा किलो, कम से कम दोस्तों 100 ग्राम 50 ग्राम और एक पाव का पैकेजिंग कीजिए, तभी इसमें आपको पैकेजिंग ज़्यादा होने के बाद आपको पैकेजिंग कॉस्ट कम पड़ेगा और एक ही पन्नी में आपका सारा मटेरियल पैक हो जाता है। अगर आप चाहें तो इस तरह से ब्रांडिंग भी कर सकते हैं। ये स्पेशल दोस्तों, ये मैंने एग्जाम्पल के तौर पे आपको खाली बता रखा है, लेकिन आपको अपने ब्रांड के अनुसार आपको छपवाना है कुछ इस तरह से। और दोस्तों आपको सेल कहाँ करना है, तो सेल दोस्तों किराने दुकानों पर इसे सेल कर सकते हैं, किराना से लेकर जनरल स्टोर पे बड़े आराम से इसे आप सेल कर सकते हैं। और दोस्तों मार्जिन कॉस्ट आपको क्या रखनी है, दुकानदार दोस्तों इसे 15 रुपये पाव के लमसम में बेचते हैं, तो आपको मार्जिन कॉस्ट दोस्तों जैसे 50 ग्राम आपका पैकेजिंग तो 2 रुपये में हो रहा है, तो मान लीजिए आपको दुकानदार को 2.5 रुपये में सेल करना है, यानी 50 पैसा एक पैकेट के पीछे कॉस्ट आपको बेनिफिट मिल रहा है और 50 पैसा सामने वाला दुकान वाला कमाएगा। तो इसी तरह से दोस्तों आपको पैकेजिंग और दुकान पर सेल करना है, ठीक है। और मार्केटिंग, तो दोस्तों मार्केटिंग के लिए देखिए आपको इस तरह से कुछ कार्ड छपवा लेना है और कार्ड छपवाने के बाद खुद का आप ब्रांड डाल सकते हैं। जैसे मान लीजिए अपना ब्रांड रखते हैं स्वादिष्ट मैक्रोनी, खाओ वाह क्या स्वाद है, कुछ इस तरह का टैगलाइन आप डाल सकते हैं। और दोस्तों आप चाहें तो अपने ब्रांड का अगर आपके पास चाहे बजट ज़्यादा है तो आप बिना मशीन के इस business को स्टार्ट कर सकते हैं। रॉ मटेरियल आप ऑनलाइन भी ख़रीद सकते हैं, ऑफलाइन भी ख़रीद सकते हैं। और अगर आप चाहें तो प्रिंटेड पन्नी इंडिया मार्ट की वेबसाइट से वहां से ख़रीद सकते हैं विदाउट प्रिंटिंग। लेकिन या तो सबसे बढ़िया मैं आपको आइडिया देना चाहूँगा कि अगर आप चाहें तो वन साइड ट्रांसपेरेंट पन्नी ख़रीद कर आराम से मैक्रोनी पैकेजिंग business स्टार्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये भी business काफ़ी मार्केट में चलने वाला है। और उसके बाद दोस्तों बात आती है मैक्रोनी। दोस्तों अगर एक पाव का आप पैकेजिंग करते हैं तो एक पाव में दोस्तों आपको एक मसाले की पुड़िया डालनी पड़ेगी, जो कि लमसम लमसम 5 से 4 या 5 ग्राम का लमसम मसाला आप दे सकते हैं फ्री में। और इस तरह से अपना मार्केटिंग आप बढ़ा सकते हैं। और मसाला दोस्तों आपको किस तरह से बनाना है, सर्च कीजिए यूट्यूब पे मैक्रोनी मसाला घर पर कैसे बनाए। बस उसी तरह से विधि को फॉलो करें और विधि को फॉलो करने के बाद उसी के हिसाब से आप अपना business स्टार्टअप कर सकते हैं। तो इससे होगा ये कि मैक्रोनी लोग खरीदते हैं लेकिन इसका मसाला इसके साथ में फ्री नहीं मिलता है। अगर आप चाहें तो दोस्तों एक पाव की पैकेजिंग कीजिए और एक पाव के पैकेजिंग के साथ आप उस मसाले की पुड़िया को फ्री कर दीजिए। और उसके बाद यहाँ पर आपको टैगलाइन, दोस्तों अगर इस तरह का ब्रांड आप छपवाते हैं लोकल में प्रिंटर के पास तो 200 रुपये में 1000 पीस कुछ इस तरह का प्रिंटर छाप देता है। अपना मोबाइल नंबर मत डालिएगा इस पर, आपको खाली अपना ब्रांड का नाम डाल सकते हैं और उस पर लिख सकते हैं फ्री मसाला फ्री। तो उससे होगा ये कि दुकानदार कस्टमर जितने भी होंगे सब अट्रैक्ट होंगे और वो सोचेंगे कि चलो मसाला तो फ्री मिल रहा है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए हम बताना चाह रहे हैं कि मसाला आपको दोस्तों एक मैक्रोनी मसाला आपको 5 रुपये का लमसम पड़ता है। तो दोस्तों अगर एक पाव मैक्रोनी कोई ख़रीदता है इसे 16 रुपये पाव उसको पड़ता है। तो मान लीजिए 5 रुपये का मसाला उसके लिए काफ़ी नुकसानदायक होता है, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपको आइडिया दे रहा हूँ, अगर आप चाहे तो मैक्रोनी एक पाव की पैकेजिंग करके और उसमें आप 5 रुपये का नहीं लेकिन आपको 5 ग्राम मसाला जो कि आपकी कॉस्ट 1 रुपये से 1.25 रुपये के कॉस्ट में पड़ेगी और आप आराम से दे सकते हैं। तो इसी तरह से दोस्तों आप अब बात कर लेते हैं दोस्तों Digital Marketing किस तरह से करें अपने प्रोडक्ट का, तो ये भी हम आइडिया बताएंगे, हमारे साथ वीडियो में पूरी तरीके से बने रहिए। तो दोस्तों Digital Marketing करने के लिए आपको जैसे मान लीजिए अगर आप अपना ब्रांड FSI में रजिस्ट्रेशन करके और उसके बाद आप चाहें तो लाइसेंस नंबर मिलने के बाद GST के साथ फिर आप अपना प्रिंट पन्नी करवा कर फिर अपने मटेरियल को आप एक वीडियो शूट करके मोबाइल के कैमरे की मदद से एक वीडियो शूट करके और उसका ऐड यूट्यूब से लेकर गूगल पे रन करवा सकते हैं। और आपकी मार्केटिंग, Digital Marketing इसी को कहा जाता है दोस्तों कि अपने प्रोडक्ट को अपने नियर में, जैसे मान लीजिए आपकी सिटी है, मान लीजिए आपकी सिटी है अयोध्या, तो अयोध्या में आपके जितने भी 25 किलोमीटर के अंडर में आपको अपना Digital Marketing या ऐड चलवाना है तो यूट्यूब, गूगल काफ़ी सोशल मीडिया है जिस पर आप अपना Digital Marketing प्रोडक्ट को काफ़ी लोगों तक पहुंचा सकते हैं और कुछ अट्रैक्टिव आप कर सकते हैं। तो इसी तरह से दोस्तों आप Digital Marketing भी कर सकते हैं। और दोस्तों ऐसी वीडियो हम लाते रहते हैं अपने चैनल पे। तब तक के लिए नमस्ते, धन्यवाद, आदाब। और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा।